हेलो फ्रेंड्स, Forensicx mart में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करें amoxicillin and potassium clavulanate antibiotics के बारे में, जो सबसे ज़्यादा यूज की जाती है। देखेंगे इस वीडियो में उसका क्या साल्ट कंपोजिशंस होता है और उसका किन किन कंडीशनों में हम यूज कर सकते हैं, क्या उसका डोज होता है और उसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, जिससे आपको इसकी संपूर्ण जानकारी आपको मिल सके। तो हम बात करें antibiotics की, जो हमारे antibiotics वो Medicine होती हैं जो बैक्टीरिया को किल करती हैं या तो बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोक देती हैं, तो ऐसी हमारी Medicine antibiotics कहलाती हैं। तो हमारी जो amoxicillin and potassium clavulanate antibiotics होती है, ये प्रेस्क्राइब्ड antibiotics होती है, जो डॉक्टर के द्वारा ही प्रेस्क्राइब्ड की जाती है। इसके क्लास की यदि हम बात करें तो ये पेनिसिलिन क्लास की Medicine होती है, ये पेनिसिलिन डेरिवेटिव Medicine होती है। इसके काम की बात करें तो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotics होती है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम मतलब जो Medicine, जो antibiotics हमारी काफ़ी बैक्टीरिया पे काम आती हैं, जो काफ़ी बैक्टीरिया को कवर करती हैं, तो ऐसी हमारी antibiotics ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotics कहलाती है। जो हमारी ये amoxicillin Potassium Clavunat antibiotics होती है, gram positive bacteria and anaerobic bacteria को किल करते हैं या तो उसकी ग्रोथ को ये रोक देती है। ठीक है, हम बेसिक मैकेनिज्म यदि हम समझे तो ये बीटा लैक्टम antibiotics होती है, बैक्टीरिया के सेल वॉल को ब्रेक करती है और साथ में उसमें पाई जाने वाली जो लैक्टम रिंग होती है वो उसको भी ये ब्रेक कर देती है, जिससे एंजाइम सिंथेसिस नहीं होता है। जब एंजाइम सिंथेसिस नहीं होता है तो क्या होता है, बैक्टीरिया किल हो जाता है या तो उसकी ग्रोथ को रोक देता है। अब हम समझें इसमें जो कंपोजिशन हो, होता है वह हमारा, इसमें दो कंपोजिशन आपको देखने को मिलेंगे। जो छः सौ पच्चीस एम जी Medicine होती है, इसमें amoxicillin जो होता है वो पाँच सौ एम जी होता है और Potassium Clavunat एसिड जो होता है वो एक सौ पच्चीस एम जी हो देखने को आपको मिलेगा। इसके ट्रीटमेंट्स की बात करें, किन कंडीशनों में इसको यूज कर सकते हैं, तो जैसे आपको डिफरेंट पार्ट्स, बॉडी पार्ट्स में आपको इन्फेक्शन देखने को मिलेंगे, जैसे ईयर इन्फेक्शन हो गया, लंग इन्फेक्शन हो गया या साइनसाइटिस इन्फेक्शन हो गया, जैसे नोज वगैरह में आपको इन्फेक्शन देखने को मिलेगा, स्किन इन्फेक्शन हो गया, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया, माउथ इन्फेक्शन हो गया या टीथ इन्फेक्शन हो गया। तो आपके काफ़ी इन्फेक्शन पे ये Medicine काम करती है। ये वर्क कैसे करती है, जैसे kill the bacteria and prevent the growth. आप ये बैक्टीरिया को किल कर देती है और प्रिवेंट करती है उसकी ग्रोथ को। नोट देखें इसका तो medicine will not work the cold या फ्लू या अदर वायरस इन्फेक्शंस। तो जो हमारी antibiotics होते हैं ये वायरल इन्फेक्शंस में यूज नहीं की जाती है, जैसे कोल्ड हो गया या फ्लू हो गया या अदर कोई वायरल इन्फेक्शन है तो उस पर ये काम नहीं होगी। इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इसके भी कुछ आपको कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकती हैं, या तो आपको स्टमक अपसेट देखने को मिल सकता है, लीवर डैमेज हो सकता है, एपेटाइट है, एब्डोमिनल पेन है, या डायरिया है, नाउजिया है, वोमिटिंग है, तो ये आपको कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। इसके डोज की बात करें तो कंडीशन बेस्ड Medicine होती है, पेशेंट का वेट क्या है, उसका एज क्या है, तो उस कंडीशन Medicine डोज डिसाइड किया जाता है। एडल्ट के लिए जो इसका डोज होता है वो 625 और 250, 375, बच्चों के लिए 125 एम जी ये Medicine दी जाती हैं। इसको बीडी में या टीडीएस में दिन में दो बार इसको दिया जा सकता है, या इन्फेक्शन बहुत होता है तो इसको तीन बार भी चला लिया जाता है। दोस्तों इसके कॉमन ब्रांड अगर बात करें इसके तो टैबलेट फॉर्म से में आपको आ, मिलेंगे देखने को, जैसे चिकमॉक्स सी वी तीन सौ पचहत्तर आती है, एस क्लेव आती है, और इसके जो नोवामॉक्स दो सौ पचास आती है, क्लेव मिक्स छः सौ पच्चीस आपको देखने को मिलेगी, एमॉक्सी क्लेव छः सौ पच्चीस देखने को मिलेगी। तो आपको इसके कई ब्रांड्स देखने को मिलेंगे। सोल्यूशन फॉर्म में इसको भी देखने को मिलेंगे, जो बच्चों के लिए सिरप आती हैं। नोवामॉक्स एक सौ पच्चीस देखने को मिलेगा, या तो नोवामॉक्स दो सौ पचास है, या अदर कोई आपको ब्रांड देखने को मिलेंगे जो इजीली आपको मेडिकल से प्राप्त हो जाएंगे। Thank you for watching my video friends. यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो नेक्स्ट वीडियो आपको मिल सके और आपको जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।